Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे एन्टेकाविर मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके डेली DOSE क्या होता है, सीखेंगे उसके SIDE EFFECT, warning and contraindications को डिटेल में आज के VIDEO LECTURE के अंदर। तो expert LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के basic use, dose, side effects, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब समझते हैं एन्टेकाविर मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको एंटीवायरल ड्रग हम कहते हैं, कि जो एंटीवायरल दवाइयाँ होती है कि जो वायरल, वायरस के कारण होने वाले जो इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए USE की जाती है। तो इसी में से ये कि ये मेडिकेशन है एंटेकाविर, और ये एक फर्स्ट चॉइस ड्रग है Hepatitis B virus के ट्रीटमेंट के अंदर की जो हेपेटाइटिस बी की जो कंडीशन हम कहते हैं कि जो Hepatitis B virus के कारण होता है। और ये मेडिकेशन क्या करती है, Hepatitis B virus के सामने फाइट बैक करती है और ये वायरस के इफेक्ट को काफ़ी स्लो कर देती है, कि जिससे ये वायरस जो आपके लीवर को डैमेज करता है वो प्रोसेस काफ़ी स्लो हो जाती है और धीरे धीरे हेपेटाइटिस बी का जो है वो इलाज हो जाता है। तो ये मेडिकेशन को फर्स्ट चॉइस ड्रग कहा जाता है या फिर ड्रग ऑफ चॉइस कहा जाता है हेपेटाइटिस बी के इलाज में। तो हेपेटाइटिस बी क्या है, तो एक लीवर इन्फेक्शन है कि जो Hepatitis B virus के कारण होता है, कि स्पेशली जो हमारे ये जो लीवर होता है उसको संक्रमित करता है ये Hepatitis B virus. और ये वायरस क्या करता है, स्पेशली वहाँ पे सूजन लाता है और वहाँ पे लीवर को डैमेज करना जो है वो शुरू कर देता है। तो जिससे जल्दी से जल्दी पेशेंट के ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। तो इस कंडीशन में जब भी डायग्नोसिस के बाद हेपेटाइटिस बी समझो कि पॉजिटिव आता है तो एन्टेकाविर मेडिसिन से उसका इलाज जो है वो शुरू कर सकते हैं। तो Hepatitis B virus जो है वो अलग-अलग तरीके से आपके बॉडी के अंदर फैल सकता है, जैसे कि आप इन्फेक्टेड ब्लड या फिर इन्फेक्टेड सीमेन के कांटेक्ट में आते हैं, या फिर दूसरे कोई भी बॉडी फ्लूइड के साथ कांटेक्ट में आते हैं कि जो पर्सन ऑलरेडी इन्फेक्टेड है, तो जो संक्रमित है पर्सन उसके ब्लड के कांटेक्ट में आते हैं, उसके सीमेन के कांटेक्ट में आते हैं, या फिर उसके कि, किसी भी दूसरे बॉडी फ्लूइड के कांटेक्ट में आने से आपको जो भी Hepatitis B virus का संक्रमण जो है वो लग सकता है। तो अब समझते हैं कि एंटेकाविर मेडिकेशंस कैसे काम करती है हेपेटाइटिस बी को और ट्रीट करने के लिए। तो ये मेडिकेशंस क्या करती है कि जो Hepatitis B virus है तो उसका जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है उसकी इफेक्ट को इनहिबिट कर देता है। और ये जो एंजाइम का सबसे इम्पोर्टेंट बेनिफिट ये होता है कि ये डीएनए रेप्लिकेशन के अंदर वायरस को हेल्प करता है। तो जब आप ये डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम है उसकी ही इफेक्ट को समझो कि आप ब्लॉक कर देते हैं, तो आगे जाके जो वायरस अपनी जो मल्टीपल कॉपीज बनाता है, रेप्लिकेशन करता है अपने डीएनए का, तो वो प्रोसेस जो है वो अटक जाती है। तो यहाँ पे आप देखो एक जो डायग्राम में दिखाया गया कि ये जो वायरस है जब भी ये आपके बॉडी के अंदर एंटर होता है तो वो क्या करता है, आगे जाके अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाना शुरू करता है और उसके लिए उसको कुछ एंजाइम्स की ज़रूरत होती है, जैसे कि डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है कि जो आगे जाके उसको डीएनए के रेप्लिकेशन प्रोसेस में हेल्प करता है। तो जब आप ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम की इफेक्ट को इनहिबिट कर देते हैं तो आगे जाके डीएनए की जो रेप्लिकेशन की जो प्रोसेस है वो अटक जाती है। और साथ ही साथ ये मेडिकेशन क्या करता है, जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है उसकी भी इफेक्ट को जो है वो ब्लॉक कर देता है कि जिससे आगे जाके डीएनए की रेप्लिकेशन प्रोसेस नहीं हो पाती और डीएनए रेप्लिकेशन ना होने के कारण जो वायरस की जो रेप्लिकेशन प्रोसेस होती है वो इनहिबिट हो जाती है। मतलब कि वायरस अपना रेप्लिकेशन प्रोसेस नहीं कर पाता। रेप्लिकेशन मतलब कि सिंपल उसकी कॉपी तैयार करना कि एक वायरस में से दो बनते हैं, दो में से चार, चार में से सोलह, ऐसे मल्टीपल वायरस जो बन जाते हैं बॉडी के अंदर, वो प्रोसेस जो है वो अटक जाती है कि जिससे पेशेंट का जो है वो इलाज होता है। तो ये मेडिकेशन को कहा जाता है न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर की ये जो एंजाइम है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस में काफ़ी हेल्प करते हैं कि जिससे वायरस अपना रेप्लिकेशन कर पाता है, तो उसकी इफेक्ट को इनहिबिट करके ये एंटेकाविर मेडिकेशन अपना काम करती है। तो ये है उसकी वर्किंग एंड मैकेनिज्म। आगे उसके लेबल की स्टडी करें कि ये एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है एंटेकाविर का, कि जो टैबलेट डोजेस फॉर्म यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ है इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू 0.5 मिलीग्राम के ये जो टैबलेट्स जो हम यहाँ पे देख रहे हैं, तो ये टैबलेट्स जो है वो फिल्म कोटेड टैबलेट होते हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जब भी ये टैबलेट को आप यूज़ करें तो उसको तोड़ना नहीं है, ना ही उसको चबाना है, और डायरेक्टली ही ये टैबलेट को स्वेलो करनी है, मतलब कि डायरेक्टली ही आपको उसको निगल जाना है और बिना किसी तरह से उसको ना ही तोड़ना है और ना ही उसको चबाना है, सिर्फ और सिर्फ उसको स्वेलो करना है। यहाँ पे मेडिकेशन रहती है 0.5 मिलीग्राम जितनी, और कलर उसके अंदर रहता है टिटेनियम डाइऑक्साइड इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू। और स्टोरेज की हम बात करें तो उसको बिलो 30 डिग्री सेल्सियस पे उसको स्टोर किया जाता है, लाइट से जो है वो प्रोटेक्ट किया जाता है और साथों साथ मॉइस्चर से भी प्रिवेंट किया जाता है। इसीलिए आप देखो उसके ऊपर फिल्म कोटिंग किया गया कि जिससे टैबलेट के ऊपर जो मॉइस्चर की भी असर ना हो और साथों साथ जो है वो लाइट के भी उसके ऊपर प्रॉपर असर ना हो और ये मेडिकेशन आप उसको प्रॉपरली यूज़ कर सके। और बच्चों से जो वो ये मेडिकेशन को दूर रखना है। और वार्निंग ये है कि जब भी आप उसको रिटेल में बेचते हैं तो उसको प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही बेचना है, because ये एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशन है। और ये जो एंटाविर करके उसका जो मार्केटेड फॉर्मुलेशन है उसके जो मैन्युफैक्चरर्स हम देखें तो सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड उसके मैन्युफैक्चर है। तो यहाँ पे आप देखो लेबल के ऊपर रेड लाइन भी दिया गया है, तो उसका मतलब ये है कि एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, बिना प्रिस्क्रिप्शन के आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। तो एंटेकाविर के हम बेसिक यूज़ देखें और इंडिकेशंस देखें तो कौन से बीमारियों में यूज़ किए जाते हैं, तो स्पेशली ये जो Hepatitis B virus के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आप यहाँ पे साइड में देखो तो जब किसी को Hepatitis B virus का इन्फेक्शन होता है तो कौन से सिम्टम्स डेवलप होते हैं, तो एक तो फटीग मतलब कि काफ़ी थकान होती है पेशेंट के अंदर, साथों साथ उसको नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील होता है, मतलब कि उल्टी होती है, जी घबराता है, माइल्ड फीवर रहता है बॉडी के अंदर, स्किन आपकी जो है वो येलोविश हो सकती है, स्टमक के अंदर जो है वो पेन हो सकता है और आपका जो यूरिन है वो डार्क कलर का हो सकता है। और स्पेशली ये वायरस जो है वो आपके लीवर को जो है वो डैमेज करना शुरू करता है, इन्फेक्शन जो है वो लगता है और लीवर के अंदर, इसी के कारण उसको हिपेटाइटिस कहा जाता है, क्योंकि जो हिपेटिक जो वर्ड है वो लीवर के लिए यूज़ किया जाता है। तो कई बार अगर पेशेंट को एच I V AIDS भी हो और साथों साथ हेपेटाइटिस बी का भी संक्रमण है तो उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। और स्पेशली ये मेडिकेशन को ड्रग ऑफ चॉइस कहा जाता है या फिर फर्स्ट चॉइस मेडिसिन कही जाती है Hepatitis B virus के इन्फेक्शन के इलाज में। तो आप समझ लेते हैं उसका डेली DOSE क्या होता है और कौन से टाइम पे ये मेडिकेशन लेनी है। तो अगर Hepatitis B virus का जो संक्रमण है कि जो HBV जो हम कहते हैं, तो वो समझो कि माइल्ड है या फिर मॉडरेट कंडीशन है पेशेंट की, तो इस टाइप का केस है तो पेशेंट जो है वो 0.5 मिलीग्राम का ये टैबलेट लेता है वंस अ डे, दिन में एक ही बार। तो किसी भी एक टाइम को आपको जो है वो फिक्स कर देना है, उसी टाइम पे ये मेडिकेशन को लेनी रहती है और खाली पेट ये मेडिकेशन को लेनी रहती है, एम्प्टी स्टमक। तो ध्यान ये रखने कि खाना खाने के दो घंटे पहले जो है वो आप ये मेडिकेशन को लें और किसी एक सेम टाइम पे लें, मतलब कि डे वन को समझो कि आपने ये टाइम पे मेडिकेशन ली थी तो डे टू पे भी आप सेम टाइम पे ही ये मेडिकेशन को लें कि जिससे DOSE जो है वो डिले ना हो, प्रॉपर टाइम पे ही ये मेडिकेशन को लेनी है। और बिफोर टू our, खाना खाने के दो घंटे पहले आपको ये मेडिकेशन लेनी है। तो ये कंडीशन खास ध्यान में रखनी है because ये एंटीवायरल मेडिकेशन है और एच Hepatitis B virus के ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है, तो प्रॉपर ये कंडीशन जो है वो इसमें ध्यान रखने के सेम टाइम पे ही लें कि अगर समझे कि आप पौने बारह के आसपास आज डे वन को ये मेडिकेशन लेते तो सेम दूसरे दिन भी आप सेम टाइम पे ही ये मेडिकेशन को खाएं। अगर आपने टाइम फिक्स किया कि आप ग्यारह बजे लेते हैं तो दूसरे दिन भी सेम ग्यारह बजे ही ये मेडिकेशन को लीजिए। उसी तरह से ये मेडिकेशन के वन मिलीग्राम के भी जो टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं, तो यहाँ पे आप देखो वन मिलीग्राम की जो टैबलेट है, तो जो सीवियर केस होते हैं Hepatitis B virus के, तो वो लोग ये टैबलेट को खाते हैं वंस अ डे की, उनके लिए DOSE जो है वो इंक्रीज़ किया जाता है और वो लोग ये वन मिलीग्राम का जो टैबलेट है वो दिन में एक बार खाते हैं। और वो भी सेम कंडीशन, खाली पेट लेना है आपको, बिना कुछ खाना खाए, और खाने के दो घंटे पहले उसको लेनी है, और वो भी सेम टाइम पे। सिर्फ DOSE जो है वो डबल हो जाता है और कुछ नहीं सीवियर केसेस के अंदर। तो ऐसा नहीं करना है कि पॉइंट फाइव मिलीग्राम आप दो टाइम लो, बेटर है कि आप फिक्स टाइम पे मेडिकेशन लेनी है, इसलिए एक मिलीग्राम का जो टैबलेट ही यूज़ करें और वो दिन में एक ही बार खाए अगर केस जो वो सीवियर है Hepatitis B virus का। अब ये मेडिकेशन के कुछ हम साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो क्या SIDE EFFECT होते हैं, तो एक फटीग, मतलब कि जब भी आप ये एंटीवायरल मेडिकेशन खाते हैं तो उससे एक थकान होती है, जैसे दूसरे एंटीवायरल मेडिकेशन थकान प्रोड्यूस करते हैं ये लेने के बाद, तो सेम एंटेकाविर का भी ये एक प्रॉब्लम है। फटीग मतलब कि थकान आपको फील हो सकती है, हेडेक मतलब कि पेशेंट को सर दर्द हो सकता है। तीसरी कंडीशन हम देखें तो नोजिया वॉमिटिंग भी हो सकती है आपको। चौथी कंडीशन देखें तो वॉमिटिंग, और पांचवा देखें तो डिजीनेस मतलब कि आपको चक्कर आ सकते हैं, नींद आना जैसे जैसी condition, high blood pressure, sorry high blood sugar का प्रॉब्लम हो सकता है, मतलब कि टेम्पररी ये ट्रीटमेंट के दौरान आपका जो ब्लड शुगर है वो इंक्रीज हो सकता है और जो किडनी के कुछ फंक्शंस है वो डिक्रीज हो सकते हैं। तो इसको लंबे समय तक नहीं लेते, मिनिमम जो है वो उसका जो कोर्स होता है वो स्पेशली दस दिन तक पेशेंट जो है वो यूज़ करता है और साथों साथ उसके जो दूसरे भी वाइटल साइंस रेगुलरली मॉनिटर किए जाते हैं। अब उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हम देखें तो एंटेकाविर को कौन सी कंडीशन में नहीं लेना है, तो सबसे पहले ऐसी कंडीशन कि आपके जो ब्लड है उसकी एसिडिटी इंक्रीज हुई है और due to the high level of lactic acid, कि लैक्टिक एसिड का लेवल समझो कि आपके ब्लड के अंदर बढ़ने के कारण ब्लड की जो है वो पीएच, ब्लड की जो पीएच होती है वो समझो कि एसिडिक हो जाती है, तो उसका मतलब ये होता है कि आपका जो ब्लड जो है वो एसिडिक हो गया है या फिर एसिडिटी ब्लड की बढ़ चुकी है, तो ऐसी कंडीशन वाले लोगों को ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी है। दूसरी कंडीशन, आपका जो लीवर है वो ऑलरेडी एनलार्ज है फैटी लीवर की कंडीशन है तो वो लोग भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तीसरा, आपका जो लीवर फंक्शन टेस्ट जो है वो काफ़ी एबनॉर्मल है तो वो लोग भी ये एंटेकाविर के मेडिकेशन को यूज़ ना करें। या फिर moderate to severe kidney impairment, मतलब कि आपकी किडनीज अच्छे से काम नहीं कर रही तो भी आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। और अगर आपको ड्रग रेजिस्टेंस है एंटीवायरल थेरापी का तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी। तो ये सब हो गए उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके DOSE के बारे में, उनके side effect, warning and contraindications को एक साल तक सरल भाषा में, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अभी डाउनलोड कर लीजिए application PHARMAROCKS, Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.